कुछ पैसे इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, किस फंड में करूँ? किस फंड में अच्छे रिटर्न मिलेंगे? कोई ऐसा फंड बताओ जिसमें रिटर्न भी अच्छे हो और रिस्क भी कम हो। क्या इन्वेस्टमेंट करके टैक्स भी बचाया जा सकता है? मुझे तो 25% का रिटर्न चाहिए, मैं थोड़ा रिस्क ले सकता हूँ। अगर आपके भी मन में कुछ ऐसे ही सवाल है तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। आज हम बात करेंगे top 5 mutual fund which will help you growing your money fast. Hello everyone, I am ca raunak ramraika. Welcome you all to the channel Mind Your Finance. Today's topic is top 5 mutual funds. Top 5 mutual funds बताने से पहले आपके लिए कौन सा म्यूचुअल फंड बेस्ट है, इसके लिए आपको दो चीज़ें डिसाइड करनी होंगी। पहला, risk you can take, means आप कितना रिस्क ले सकते हैं। सेकंड, टाइम होराइजन, आप कितने पीरियड के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। ये दोनों चीज़ें आप कैसे डिसाइड कर सकते हैं? आपका गोल क्या है, इससे आप अपना टाइम होराइजन डिसाइड कर सकते हैं कि आपका शॉर्ट टर्म गोल है, मीडियम टर्म गोल है या लॉन्ग टर्म गोल है। अब रिस्क कि आप एक रिस्क एवर्स पर्सन है, आप ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते, या आप बहुत रिस्क ले सकते हैं क्योंकि आप यंग हैं, आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं। तो सबकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटीज़ भी डिफरेंट होती है, किसी की ज़्यादा, किसी की कम, किसी की मॉडरेट। तो अब आपने जब ये डिसाइड कर लिया कि आप रिस्क कितना ले सकते हैं और आपका टाइम होराइजन, तो अब आपको ये कैसे पता चलेगा कि कौन सा म्यूचुअल फंड में कितना रिस्क इन्वॉल्व है और कितने पीरियड तक इन्वेस्टमेंट करने से आपको कितना रिटर्न मिलेगा। तो इस बात को समझने के लिए हमको ये समझना होगा कि म्यूचुअल फंड में कितने टाइप की कैटेगरीज होती है। Categories of equity mutual fund. तो मेजरली मैं आज top 5 equity mutual fund के बारे में डिस्कस करूंगा। First is large cap equity mutual fund, second is mid cap, third is small cap, fourth is multi cap and fifth is ELSS। तो लार्ज कैप म्यूचुअल फंड क्या होती है कि ये कंपनीज इंडिया के टॉप 100 कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करती है। मतलब जो लिस्टेड कंपनीज है उसमें इंडिया की जो टॉप 100 कंपनीज है उसी में ये म्यूचुअल फंड इन्वेस्ट करती है। इससे क्या होता है कि आपका जो रिस्क है in comparative to other mutual fund आपका कम होता है और इसमें टाइम होराइजन भी ठीक ठाक होता है। मतलब आप अगर 4 से 5 साल तक का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या फिर कोई नए इन्वेस्टर है जो करना चाहते हैं, वो इस टाइप के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि यहाँ रिस्क भी कम होता है, टाइम होराइजन भी कम है। Second is mid cap. Mid cap mutual fund क्या होता है कि ये टॉप 100 तो लार्ज कैप में इन्वेस्ट करेंगी, उसके बाद जो 100 से 250 कंपनी है उसमें ये म्यूचुअल फंड इन्वेस्ट करते हैं। तो इसमें रिटर्न जो होता है वो आपका in compare to large cap fund high होता है और रिस्क मॉडरेट होता है। Third is small cap companies. Small cap companies क्या होती है कि ये उन स्टॉक में इन्वेस्ट करती है जो 250 कंपनीज से लेके और जितनी भी कंपनीज लिस्टेड है उनमें इन्वेस्ट करती है, अराउंड 2000 2500 कंपनीज। तो इनके पास एक बहुत बड़ा पूल होता है इन्वेस्टमेंट का, बट यहाँ रिस्क भी बहुत हाई होता है। क्यों? क्योंकि ये स्मॉल कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करती है। Fourth is multi cap mutual fund. Multi cap mutual fund ये लार्ज कैप कंपनीज में भी इन्वेस्ट करती है, मिड कैप कंपनीज में भी इन्वेस्ट करती है, स्मॉल कैप कंपनीज में इन्वेस्ट करती है। तो ये different type of companies, categories of companies में इन्वेस्टमेंट करके आपके रिस्क को बैलेंस करती है। तो इसमें रिस्क जो होता है वो मॉडरेट होता है, बट इन्वेस्टमेंट होराइजन भी मॉडरेट होता है। आप अगर 5 से 7 साल तक का इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको इसमें अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। Fifth is ELSS, equity link saving scheme. इसमें क्या होता है कि म्यूचुअल फंड आपको इक्विटी में इन्वेस्टमेंट होता है एग्रेसिवली और ये आपको एक अच्छे रिटर्न प्रोवाइड करती है। इसमें क्या होता है, आपको टैक्स बेनिफिट मिलता है 80C के अंडर, मतलब जो भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं अप टू 150 लाख रुपीस आपको इसमें डिडक्शन मिल जाएगा 80C के अंडर में। और इसमें अगर रिस्क की बात करें तो ये एग्रेसिवली इक्विटी में इन्वेस्ट करती है तो रिस्क भी हाई होता है और टाइम होराइजन भी ज़्यादा होता है। मतलब आप अगर 7 to 7 plus years या 5 to 7 years के लिए इन्वेस्टमेंट इसमें करते हैं तो आपको एक अच्छे रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप इससे। तो अब आपने ये समझ लिया होगा कि based on your risk and time horizon आपको किन कैटेगरीज ऑफ फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अब हम ये समझते हैं कि मैं किस पैरामीटर के बेसिस में आपको ये टॉप 5 mutual funds बता रहा हूँ, या फिर कोई अगर खुद से ही ये सेलेक्ट करना चाहता है कि किस कैटेगरी में कौन सा म्यूचुअल फंड बेस्ट है, तो इन पैरामीटर्स को उसको देखना चाहिए। Number 1 is age of the fund. Age of the fund means कि वो फंड कितने समय से मार्केट में एग्जिस्ट कर रहा है। तो based on experience 5+ experience तो होना ही चाहिए उसे, because एक नॉर्मल इन्वेस्टर्स को ये पता लगाने में कि वो फंड कैसा परफॉर्म कर रहा है या फंड वो अच्छा है या ख़राब है, एटलीस्ट 5 इयर्स का टाइम होराइजन होना चाहिए जिससे ये पता चले कि वो फंड कैसा है। Second is AUM, asset under management. Asset under management means उस म्यूचुअल फंड के पास कितने फंड इन्वेस्टेड है। तो this is higher the better. जितने ज़्यादा उस म्यूचुअल फंड के पास AUM होगा उसका एक्सपेंस रेशियो भी कम होगा। So higher the better, but in some cases Higher is not better like in small cap companies. Small cap companies में क्या होती है कि अगर उनके पास ज़्यादा फंड्स आ जाते हैं तो एक तो वो इन्वेस्ट कहाँ करें, सेकंड कि वो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो कर देती है, मार्केट सिचुएशन अगर ख़राब होती है तो उनके पास लिक्विडिटी का बहुत प्रॉब्लम आ जाता है। तो अगर आप स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करते हैं तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि AUM होगा वो मीडियम होना चाहिए, means not more than 5,000 to 6,000 crore rupees. Third is expense ratio, lower the better. Expense ratio क्या होता है कि AMC जो होती है, जिसको आप फंड प्रोवाइड करते हैं, वो क्या है, फंड को मैनेज करने के लिए एक टीम होती है फंड मैनेजर्स की, जो कि इस फंड को मैनेज करती है। उनके एक्सपेंसेस होते हैं, उनके चार्जेस होते हैं, तो वो चार्जेस को आप एक्सपेंस रेशियो के नाम से जानते हैं। तो lower the better means over the period of time अगर आपके एक्सपेंस रेशियो में 0.5% का भी डिफरेंस है, मीन्स अगर कोई फंड आपसे 0.5% भी एक्सपेंस रेशियो कम लेती है तो over the period of time आपको बहुत अच्छा रिटर्न्स मिल जाता है। Fourth is return. Return means 1 year return, 3 year return and 5 year returns. इसमें हम 1 year, 3 year, 5 year returns को देख के बता सकते हैं कि भाई फंड ने परफॉर्मेंस कैसा दिया है over the period of time. Fifth is consistency. This is most important factor for selecting a mutual fund, क्योंकि कोई फंड ऐसा हो सकता है कि जो आपको भले ही 1 ईयर में 40% का रिटर्न दो या 2 ईयर्स में 50% का रिटर्न दे, बट हो सकता है कि उसमें कंसिस्टेंसी ना हो। मीन्स विद इन 1 ईयर अगर किसी ने जनवरी टू जनवरी इन्वेस्टमेंट किया, उसको हो सकता है कि उसको 30% का रिटर्न मिला हो, किसी ने मार्च टू मार्च किया हो तो उसे 20% का रिटर्न मिला हो, और किसी ने सितंबर टू सितंबर किया हो तो उसमें उसे -2% का रिटर्न मिला हो। मीन्स अगर आप 1 year, 2 year, 5 year return देखेंगे तो वो तो कंसिस्टेंट दिखेगा, बट अगर आप उसका कंसिस्टेंसी मेजर करेंगे through rolling returns, yes, rolling return is most important factor which we should consider while selecting a mutual fund. Rolling return क्या होता है कि एक पॉइंट टू पॉइंट में एक रिटर्न क्या मिलता है वो बताता है आपको। उससे आप उसकी कंसिस्टेंसी को जज कर सकते हैं कि over the period of time उसने कैसा परफॉर्मेंस दिया है। तो second is volatility to market fluctuations. Consistency measure आपको करनी पड़ेगी ताकि आपको ये समझ में आ सके कि अगर मार्केट फ्लक्चुएट कर रहा है तो क्या फंड कांस्टेंट है या फंड भी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है। Third is downside protection, means वो जो फंड आपने सेलेक्ट किया है वो ईयर टू ईयर तो अच्छा रिटर्न दे रहा है, बट क्या डाउन साइड मार्केट जब गिरता है तो जब मार्केट गिरता है तो क्या ये फंड भी बहुत ज़्यादा गिर जाता है, आपको माइनस में रिटर्न देता है। तो ये तीन पैरामीटर्स के बेसिस में, first is rolling return, second volatility to fluctuations in the market, third is downside protection. ये तीनों को जज करके हम उसके कंसिस्टेंसी को मेजर करते हैं कि फंड कितना कंसिस्टेंट है, और फिर हम डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा बेस्ट म्यूचुअल फंड है।
Then आता है fund managers performance. Fund managers performance is also very important because आपका फंड तो फंड मैनेजर्स ही मैनेज कर रहे हैं और वो क्या सोच रहे हैं, उनका क्या परसेप्शन है, उससे आपके फंड की रिटर्न डिसाइड होती है। Last is agency rating. बहुत सारी एजेंसीज होती हैं जो कि म्यूचुअल फंड को रेटिंग प्रोवाइड करती है based on fundamental and technical analysis. Fundamental analysis तो मैंने आपको बताया, टेक्निकल में कुछ रेशियोज होते हैं, उस parameters like beta, standard deviation, Treynor ratio, Jensen alpha, कुछ ऐसे पैरामीटर्स को जज करती है और फंडामेंटल एनालिसिस करके वो एक रेटिंग प्रोवाइड करती है, like CRISIL, Value Research, Morningstar. There is one disclaimer that this is not any suggestion or any recommendation, this is for your knowledge and education purpose. अब हम बात करते हैं top 5 mutual funds. So in large cap categories, Axis Bluechip Fund is the best. Age 8 years 3 months, जो कि 5 years से ज़्यादा है। Asset under management is 24,000 crores, which is good. Third is expense ratio 0.5%, which is also low. Then return 1 year, 3 year and 5 year. 1 year 40, 3 year is 20 and 5 years is 18. So we can expect a average return of 15 to 20% from this fund, which is very good in compared to other instruments. Then consistency is also high. मतलब कुछ फंड ऐसे होंगे जिसमें रिटर्न इससे बेटर आपको मिल जाए, बट अगर आप कंसिस्टेंसी की बात करेंगे तो ये फंड बहुत कंसिस्टेंट है। Now agency rating. Agency rating is also very high, so it is good. Now you can see on the screen top sectors, that is financial, technology, healthcare and FMCG. Now you can see on your screen the top holdings of the mutual fund. In mid cap category, Axis Mid Cap Fund is the best fund. Age of the fund is 8 years 3 months. Asset under management is 10,000 crores rupees, which is good. Expense ratio is 0.51%, which is also low. Then return 1 year, 3 year, 5 year is 57%, 26% or 22%. So it is also very good. We can expect a consistent return from 18 to 25%. Then consistency. Consistency is also very high. Agency rating is also very high. Now you can see on the screen the top sector, that is financial, chemical, consumer durables, technology. Now you can see on the screen their top holdings.
Parag Parikh Flexi Cap is the best one because इस म्यूचुअल फंड में आप फॉरेन स्टॉक का भी एक्सपोजर ले सकते हैं। बहुत लोगों का यह होता है कि भाई हम यूएस स्टॉक में इन्वेस्ट करें जो कि बेस्ट परफॉर्मिंग कंपनीज है और जो मोनोपोली टाइप कंपनीज है like Google, Microsoft, Amazon, like this. So this fund will provide you the same. इसमें age of the fund is 8 years, asset under management is 8,000 crores, expense ratio is 0.96%. It is little bit high, but इसमें जो रिटर्न है वो बहुत अच्छे है और जो यूएस स्टॉक का एक्सपोजर है जिसमें क्या रुपी करेंसी वैल्यू जो रुपी डॉलर वैल्यू की वजह से इसका एक्सपेंस रेशियो थोड़ा हाई है, but this fund is very good if you compare the return. Return is 1 year, 3 year, 5 year is 60, 29 and 23%. So it is very good. You can expect a consistent return between 20 to 25%, and the consistency is also very high. Agency rating is also very high. Now you can see on the screen the top sectors, that is technology, financials, service, automobile sector. Now you can see on the screen their top holdings. You can see that it has US stock exposure also, like Amazon, Microsoft, Google, etc. In small cap category, Axis Small Cap Fund is the best fund. Age of the fund is around 8 years. Asset under management is around 4,500 crores. जैसा कि मैंने आपको बताया था कि स्मॉल कैप कंपनीज में जो फंड होता है, एसेट अंडर मैनेजमेंट होता है, वो कंपैरेटिवली कम होना चाहिए। तो अगर 5,000 to 6,000 crore से कम है then it is good. अगर उससे ज़्यादा बढ़ रहा है तो एक आपको चेक रखना चाहिए कि भाई एसेट अंडर मैनेजमेंट कितना है। Then expense ratio is also very low, that is 0.38%. Return की बात करें तो 1 year, 3 year, 5 year is return is 73, 30 and 20%. So we can expect a consistent return between 18 to 22% from this fund. It can give higher return also अगर आप long term के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो। और जहाँ तक कंसिस्टेंसी की बात करें तो consistency is very high and the agency rating is also very high. Now आप अपने स्क्रीन पे टॉप सेक्टर्स देख सकते हैं, that is construction, financial, technology, FMCG. Now you can see the top holdings of the fund. In ELSS category, Mirae Asset Tax Saver Fund is the best fund. Age of the fund is 5.5 years. Asset under management is approximately 7,000 crores. Expense ratio is 0.29%, which is low, and the return 1 year, 3 year, 5 year is 69, 17 and 22. So we can expect a consistent return between 18 to 25%. And the Consistency is also very high. Agency rating is also high. Now you can see on the screen the top sectors, that is financial, technology, healthcare, automobiles. Now you can see on your screen the top holdings of the fund. The end. If you like the video, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share, subscribe and also press the bell icon to get the notification. मैं इस म्यूचुअल फंड सीरीज़ में और भी बहुत सारे वीडियोस लाऊंगा which will help increasing your knowledge. Thank you.